तो नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि जो dr lal path lab के टेस्ट होते हैं वो आखिर इतने कॉस्टली क्यों होते हैं, उनका जो प्राइस है इतना हाई क्यों होता है, आज इसी बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले जो लोग नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दें और शेयर करें। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आप देखते हैं कि जब भी आप doctor lal path lab test कराने जाते हैं तो वहाँ का आप रेट और कंपेयर टू अदर लैब्स थोड़ा ज़्यादा होता है। तो ये क्या रीज़न है कि आप सोचते हैं कि आप जैसे हीमोग्राम टेस्ट कराने जाते हैं तो आप बाहर ढाई सौ रुपये में या तीन सौ रुपये में करा सकते हैं, लेकिन जब आप लाल पैथ लैब जाते हैं तो वो चार सौ से ऊपर मिलता है। अप्रोक्स इतना ज़्यादा प्राइस नहीं है, लेकिन सौ, एक सौ बीस या डेढ़ सौ रुपये पर टेस्ट आपको एक्स्ट्रा मिलेगा। तो इसका रीज़न क्या है इसके पीछे? तो इसके रीज़न के बारे में हम बात करेंगे कि आखिर इतना जो प्राइस है वो वेरी क्यों है। आप सोचते हैं कि टेस्ट तो हर जगह होते हैं तो हर जगह का जो रेट है वो सेम होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। जो हमारा लाल पैथ लैब का जो प्राइस है वो एक्चुअली क्वालिटी जो है लाल पैथ लैब रिपोर्ट्स की उसके हिसाब से थोड़ा सा डिसाइड भी किया जाता है। अब आप सोचेंगे क्वालिटी तो सब मेंटेन करते हैं, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है। मैंने काफ़ी जगह लैबों में काम भी किया है, लेकिन मैं जब से लाल पैथ लैब में मैंने काम किया, मैंने क्वालिटी के ऊपर जो इन लोगों का पूरा फोकस जो होता है कंपनी का, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो क्वालिटी में होता क्या है कि <clears throat> जब भी हम इंस्ट्रूमेंट जो हमारी मशीनें हैं जहाँ पे टेस्टिंग लगती है, उसके बारे में मैं आपको बता दूं, जो भी मशीनें लगती हैं वो सेम मिलेंगी आपको कि लाल पैथ लैब में भी वही मशीन है, अदर जो कोई किसी की पर्सनल लैब है तो वहाँ पे भी वही मशीन है। तो इसमें प्राइस का डिफरेंस कैसे है? प्राइस का ये है कि लाल पैथ लैब जो है अपनी जो रिपोर्ट्स को लेके बिल्कुल श्योर है कि वो रिपोर्ट्स हंड्रेड परसेंट सही है आपकी। तो उसमें क्या होता है कि जब क्वालिटी मेंटेन कैसे करते हैं उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ। जो क्वालिटी होती है क्या, सुबह जब हम मशीन ऑन करते हैं तो मशीन ऑन करने के बाद उसका पूरा चेकअप होता है, उसकी क्लीनिंग होती है, डेली क्लीनिंग, वीकली क्लीनिंग और मंथली क्लीनिंग, वो तो सब करते हैं। लेकिन उसके साथ साथ हम डेली बेसिस पे जो है मशीन को ऑन करने के बाद हमारे पास जितने भी सैंपल्स होते हैं उनको रखते हैं। उसके बाद उनको रन करने से पहले उनको रन करने से पहले हम एक जो जिसको क्वालिटी कंट्रोल बोलते हैं, आप लोग जो लैब या मेडिकल फील्ड से रिलेटेड हैं वो समझ जाएंगे, लेकिन जो लैब या मेडिकल फील्ड से नहीं है उनको समझ नहीं आएगा कि क्वालिटी कंट्रोल क्या होता है। एक लेबोरेटरी के लिए क्वालिटी कंट्रोल एक वायल होती है, जो जो मशीन होती है मैन्युफैक्चर जो होते हैं उनके वो प्रोवाइड कराते हैं, कुछ जो है एक्सटर्नल भी मिलते हैं वो भी रन होते हैं साथ में। तो जो क्वालिटी कंट्रोल होता है वो सबसे पहले मशीन में रन किया जाता है। उसमें क्या होता है कि जैसे कि हर टेस्ट पर्टिकुलर जितने भी टेस्ट हैं उनकी जो एक रेंज होती है जो अपना क्वालिटी कंट्रोल हमने रिकॉन्स्टिट्यूट किया सुबह तो उसकी अंदर हम सारे टेस्ट पहले क्या होता है, हम सारे टेस्ट जो है पहले रन करते हैं। जैसे क्वालिटी कंट्रोल की वायल हमने रिकॉन्स्टिट्यूट की है तो उसको डेली बेसिस पे रन होगा। उसमें दो लेवल होते हैं नॉर्मल लेवल और high level. Normal level actually level तो तीन होते हैं, low level, high level and normal level. तो वो इस हिसाब से ही वर्कलोड के हिसाब से वो रन होते हैं। जैसे कि एक नॉर्मली लैब जहाँ रूटीन का काम 20, 25, 30, 50 सैंपल लाल पैथ लैब में आ रहे हैं, तो ऐसा तो कहीं भी नहीं है, लेकिन ज़्यादा भी आते हैं। तो उसमें क्या होता है कि जैसे मशीन हमारी ऑन हो गई, ऑन होने के बाद सबसे पहले उसका मेंटेनेंस हो गया। मेंटेनेंस होने के बाद जब वो टेम्परेचर पे प्रॉपर आ जाती है, उसके बाद उसमें क्यूसी रन किया जाता है। यानी कि क्वालिटी कंट्रोल एक आप मान सकते हैं कि आपके ब्लड की तरह होता है, जैसे आपका ब्लड होता है वैसे ही एक क्वालिटी कंट्रोल होता है। एज ए उसको ब्लड मान सकते हैं, लेकिन उसकी वैल्यू, उसके जो रिजल्ट्स हैं वो हमें पहले से पता होता है कि मान लो जैसे हिमेटोलॉजी का टेस्ट लगता है, हीमोग्राम से ही मैं बात कर रहा था, हीमोग्राम का एक बिल्कुल ब्लड की तरह ही एक वायल होती है जिसमें ब्लड ही होता है, जिसको आप मान सकते हैं वो एक, लेकिन होता वो क्वालिटी कंट्रोल है, उसको हम रन करते हैं। उसमें हीमोग्लोबिन की वैल्यू होती है हमारी, जो हम पॉइंट टू पॉइंट वेरी करता है, उस पर हम ध्यान देते हैं। जैसे कि हमें उसका रिजल्ट पता है कि ये 11.5 से और 12 के बीच में आना चाहिए, हमें उसकी वैल्यू पहले से पता है, उसको हम रन करते हैं। अगर उसकी वैल्यू 11.7, 6 या 12 के आसपास आती है तो उसके बाद हम श्योर हो जाते हैं कि ये नॉर्मल लेवल है और इसमें हमारा वैल्यू बिल्कुल परफेक्ट है, तो अब इसमें हम टेस्ट रन कर सकते हैं। उसके बाद हम वहां पे हाई लेवल रन करके देखते हैं। हाई लेवल में वैल्यू है 22 हीमोग्लोबिन टू 23, तो उसको हम रन करके देखते हैं। उसमें हमारा आ गया 22.5, तो इसका मतलब हमारा हाई लेवल भी ठीक है। उसके बाद हम लो लेवल रन करके देखते हैं, जिसमें 3.5 से 4 पॉइंट के अराउंड वैल्यू होती है, तो उसमें हमारा 3.7 आ गया। तो इसका मतलब ये होता है कि हमारी जो मशीन है वो जो अब रिजल्ट देने वाली है वो बिल्कुल परफेक्ट देगी। तो ये क्वालिटी कंट्रोल हम मेंटेन करते हैं, उसके हिसाब से जो है हमारे सारे टेस्ट लगते हैं। उसके बाद जब उसको जो लैब इंचार्ज एचओडी जो पैथोलॉजिस्ट होते हैं वो वेरीफाई करते हैं उस कंट्रोल को, वो कंपेयर टू जो लास्ट डे हमारा रिजल्ट था क्वालिटी कंट्रोल का उससे वेरी करते हैं, कहीं उसमें वेरिएशन तो नहीं आ रहा कि फर्स्ट उससे पहले दिन जो वैल्यू है वो ज़्यादा कम थी और इस दिन थोड़ा सा ज़्यादा हो गई, तो वेरी अगर कर रहा है ज़्यादा तो भी मशीन का पूरा प्रॉपर क्लीनिंग मेंटेनेंस होता है, उसके बाद ही फिर क्यूसी रन होता है, फिर टेस्ट लगते हैं। अब यही प्रोसेस जो है Workload, sample workload around to twenty, thirty, fifty samples के बाद फिर से होता है। और जैसे ही वो सेकंड टाइम रन होगा, उसके बाद फिर जैसे ही 20, 25, 30, 50, 60, 100 सैंपल हो जाएंगे, उसके बाद फिर से होगा। यानी कि दिन में तीन बार ये क्वालिटी जो है मेंटेन की जाती है, क्योंकि पता नहीं होता मशीन जो होती है किस टाइम जो है रिजल्ट वेरिएशन देने लग जाए। तो इस चीज़ को ऐसे मेंटेन किया जाता है। ये एक टेस्ट में नहीं है, पर्टिकुलर एक टेस्ट में, ये हर हर टेस्ट में, हर इंस्ट्रूमेंट में ये जो क्वालिटी कंट्रोल है इसी तरह से रन किया जाते हैं और इसी तरह से क्वालिटी को मेंटेन किया जाता है। तभी लाल पैथ लैब का थोड़ा सा प्राइस आपको हाई लगता है, लेकिन ये वीडियो देखने के बाद आपको वो प्राइस हाई नहीं लगेगा। वो आप अपनी जो रिपोर्ट्स की क्वालिटी है उसको समझ जाएंगे कि कहाँ पे आपको रिपोर्ट्स की क्वालिटी जो है बेहतर और अच्छी मिल रही है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें काफ़ी दोस्तों तक जो आपके दोस्त इस वीडियो को देखें और फिर वो अपना जब भी टेस्ट कराएं तो एक वो अच्छी लैब में जाएं जहां पे क्वालिटी पे मेन फोकस किया जाता है। मिलते हैं नेक्स्ट।